Poco F1 के लिए Derpfest का लेटेस्ट अपडेट आ गया है Android 13 का। फर्स्ट वीडियो जो है बना चुका हूँ ऑलरेडी, तो आपको जो है आई बटन पे देखने को मिल जाएगा, उसमें कंप्लीट रिव्यू कर रखा हूँ। अब उसके बाद जो है इसमें क्या क्या चेंजेस हुए उन्हीं के बारे में हम सिर्फ ज़्यादातर यहाँ पे बात करने वाले हैं। आइए, 4 अक्टूबर का बिल्ड है, सिस्टम EXT जैसे कि सपोर्टेड है, तो इंस्टॉलेशन डिस्क्रिप्शन पे है तो देख लेना। तो चलिए देखते हैं इसके अंदर हमें जो है क्या कुछ यहाँ पे मिलने वाला है इस बिल्ड के अंदर में। तो जैसे कि Derpfest का Android 13 rom है, 4 अक्टूबर का ये बिल्ड है, अभी लेटेस्ट है। एंड यहाँ पे जो है चेंज लॉग ऐड किया गया, जो कि पिछले अपडेट में यहाँ पे चेंज लॉग नहीं था। और यहाँ पे फिर नीचे सिक्योरिटी पैच अपडेट कर दिया गया, पहले सितंबर का था, अभी हमें जो है अक्टूबर 2022 का बिल्कुल लेटेस्ट देखने को मिलता है। कर्नल आपको सेम मिल जाता है, बट ये अपडेटेड है पिछले वाले से। और फिर नीचे आपको सेलेनेक्स स्टेटस मिल जाता है, जो कि बिल्कुल इन्फोर्सिंग देखने को मिल जाता है। वहीं अगर हम बात करें इसके नेटवर्क एंड इंटरनेट के बारे में, तो यहाँ पे आपको कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलता। लेकिन हाँ, कनेक्टेड डिवाइस के अंदर कनेक्शन प्रेफरेंसेस में हमारा जो कास्ट है अब काम करने लग गया, फर्स्ट टाइम में ही काम करने लग गया, पिछले में काम नहीं कर रहा था। वहीं ऐप्स में चलते हैं तो यहाँ पे जो इसके अंदर लॉन्चर मिलता है, डर्फ लॉन्चर, इसमें भी कुछ चेंजेस हुए हैं, जैसे कि आइकन पैक ऐड कर दिया है, थर्ड पार्टी आइकन पैक भी आप यूज़ कर पाओगे इसके अंदर में। और फिर यहीं पे जो है नीचे अगर आप आते हो तो नीचे में आपको कुछ ऑप्शंस और देखने को मिलेंगे। फिलहाल ये वाले तो आपके सब पहले ही के हैं, गूगल सर्च बार मिल जाता है, बट यहाँ पे डबल टैप टू स्लीप जो है पहले ऑप्शन था रिमूव हो चुका है, लेकिन बाय डिफॉल्ट जो है इसके अंदर इनेबल मिलता है, जैसे कि आप देखिए काम कर रहा है, जबकि ऑप्शन कहीं पे नहीं है। लेकिन नीचे आपको टॉप शैडो देखने को मिल जाता है, ये न्यू ऐड किया गया है। साथ साथ आइकन साइज़ और जो फॉन्ट साइज़ है वो दोनों ऑप्शन जो है आपको न्यू देखने को यहाँ पे फिलहाल इसके लॉन्चर की सेटिंग पे मिल जाते हैं। फिर बाहर में आपको जो है डर्फ गेम जो स्पेस है वो मिल जाएगा, जो कि सेम ही है। असिस्टेंट भी हमारा काम कर रहा है, ओके गूगल, यानी कि वर्किंग रहेगा पहले की तरह ही। और यहाँ पे एक जो है ऐप कैपेबिलिटी चेंजेस ये देखने को मिल रहा है, लेकिन अभी फिलहाल इसके सपोर्टेड एप्लीकेशन कोई देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहे हैं। तो ये एक ऑप्शन अब आपको न्यू देखने को यहाँ पे इसके ऐप्स के अंदर में मिल जाएगा। वहीं डर्फ स्पेस में अगर हम चलते हैं तो यहाँ पे फिलहाल बैटरी में आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा। साथ ही साथ जो क्लॉक की सेटिंग्स है यहाँ पे भी कोई चेंजेस नहीं है। स्टेटस बार के अंदर आपका जो है यहाँ से आप वोल्टी आइकन इनेबल कर लेना, बाय डिफॉल्ट ये डिसेबल रहता है, हालांकि चेंज कोई भी नहीं है यहाँ पे। ट्रैफिक इंडिकेटर भी अच्छे से काम कर रहा है। मिसलिनियस के अंदर स्टेटस बार लिरिक जो है ये एक ऑप्शन न्यू ऐड हुआ है, पर इसमें भी जो है सिर्फ सपोर्टेड एप्लीकेशन पे ही ये काम करेगा, लेकिन ये जो है आपका न्यू ऐड हुआ है इसके अंदर। वहीं फिर यहाँ पे QS panel के अंदर नोटिफिकेशन में एज लाइटिंग यहाँ पे अब मूव कर दिया गया, क्योंकि ये पहले जो है डिस्प्ले के लॉक स्क्रीन सेक्शन में देखने को मिलता था, बट यहाँ पे इस बार जो है उसे मूव कर दिया गया है और कोई चेंज नहीं है।
क्विक सेटिंग्स के अंदर आपको एक चेंज यहाँ पे मिलता है क्यू स्टाइल लेआउट का सेक्शन पूरा, जिसमें आपको ये सभी ऑप्शंस मिलने वाले हैं। वर्टिकल लेआउट आप इनेबल कर सकते हो इसके अंदर में, बट ये अप्लाई ना हो तो यहाँ पे नीचे जो आपको ऑप्शन देखने को मिलते हैं, अभी आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। तो नीचे जो कॉलम का ऑप्शन मिलता है, इनमें से किसी को थोड़ा सा आप आगे पीछे कर लेना, उसके बाद नीचे से आप यहाँ पे देखोगे तो अप्लाई का मिल रहा है, बट अभी क्लिक नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे जो है किसी को भी आप थोड़ा सा इस तरीके से बढ़ाओगे जैसे ही, वैसे ही आपको यहाँ पे अप्लाई का मिल जाता है। तो यहाँ से जैसे ही अप्लाई करोगे तो आपका ये जो है यहाँ से अप्लाई हो जाता है। तो आप देख सकते हो लेआउट जो है यहाँ से चेंज हो चुका है। तो ये पूरा ऑप्शन जो है क्यू स्टाइल लेआउट का जो है ये आपको फिलहाल इसके अंदर में न्यू देखने को मिल जाता है यहाँ पे, जो कि अभी इस अपडेट के अंदर ही ऐड हुआ है, क्योंकि ये पहले नहीं था यहाँ पे। लेकिन इसके बाहर जितनी सेटिंग्स आपको मिलती है सभी वाली, तो ये सभी सेटिंग्स पिछले अपडेट में थी, बस वहाँ पे क्यू स्टाइल का लेआउट जो है वो न्यू ऐड हुआ है। एंड लॉक स्क्रीन का सेटिंग सेम है। सिस्टम के अंदर में भी आपको यहाँ पे हेडलाइन वर्ड फॉन्ट सेम मिल जाएगा। आइकन पैक के अंदर एक्सपीरिया का आइकन पैक न्यू ऐड हुआ है। बाकी आपको सभी जो है यहाँ पे पहले वाले मिलेंगे, चाहे फिर वाईफाई आइकन हो, सिग्नल आइकन हो, या फिर आपका यहाँ पे आइकन सेव देखने को मिले, सब जो है पहले वाले ही देखने को मिल जाते हैं। और नोटिफिकेशन में भी आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा, ये सब सेटिंग्स पहले की ही है। एंड यहाँ पे बैटरी के अंदर चलते हैं तो इसके अंदर में भी हमें कोई सेटिंग्स में चेंज देखने को नहीं मिलता। बैटरी बैकअप की बात करें, 2 our 50% brightness पर वीडियो प्ले करने के बाद 88% बैटरी हमें मिली है और पिछले में भी सेम थी। तो बैटरी बैकअप में आपके कोई फ़र्क नहीं पड़ा है, पिछले अपडेट जैसी रहेगी। और फिर साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर अब क्या हुआ है कि पहले जो सिंगल सिम पे आप रिंगटोन लगा सकते थे, अब जो है सेकंड सिम पे भी, यानी कि मल्टीपल सिम पे जो है आप रिंगटोन आप लगा पाओगे। ये चीज़ जो है ऐड कर दिया गया इसके अंदर में। फिर media and vibration and haptic की सेटिंग पूरी सेम ही है। और नीचे भी आप आते हो तो यहाँ पे भी सारी सेटिंग्स आपकी सेम ही रहेगी। डायरेक्ट साउंड एनहेंसर पहले की तरह ही बिल्कुल काम कर रहा है, लेटेस्ट प्रीसेट्स मिल जाते हैं, तो यहाँ कोई प्रॉब्लम हमें नहीं मिलता है। फिर डिस्प्ले में चलते हैं तो यहाँ पर जो है लाइव डिस्प्ले आपको मिल ही जाएगा। लॉक स्क्रीन के अंदर यहाँ पे पहले जो क्या था कि यहाँ पे ऑलवेज ऑन का ऑप्शन था, जो कि फिलहाल अभी यहाँ पे देखने को मिल रहा है एम्बिएंट डिस्प्ले की सेटिंग में, हालांकि काम कर रहा है। तो यहाँ पे ऑलवेज तो टाइम इन्फो के नाम से बाहर मिलता था, जो कि वहाँ से वो रिमूव हो चुका है। और यहीं पे जो है पहले एज लाइटिंग मिलता था, जो कि अभी डर्स फेस के नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में आपको दिखाया कि वहाँ पे मूव हो गया है, तो वो आपको वहाँ पे अब मिलता है। फिर नीचे में आपका यहाँ पे कोई चेंज नहीं है, कलर ये सब आपका पहले का ही है। और नीचे आओगे तो यहाँ पर रोटेशन के अंदर में क्या है कि यूज़ फ्लोटिंग रोटेट बटन मिल जाता है। अब ये काम कैसे करता है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये जो फ्लोटिंग बटन है इसको आप ऑफ कर सकते हो। तो ये जो है इसके अंदर में अब ऑप्शन ऐड कर दिया गया। पहले तो बाय डिफॉल्ट ये इनेबल ही मिलता था, बट इसे आप ऑन ऑफ भी आप कर पाओगे। फिर नीचे में यहाँ पे वैक एंड प्लग ये सब पहले से है, फुल स्क्रीन ऐप भी पहले से ही है। लेकिन यहाँ पे डिस्प्ले कटआउट अब देखने को मिल जाता है, जो कि पहले डेवलपर ऑप्शन में जाना पड़ता था, लेकिन अभी जो है आप डिस्प्ले के अंदर से हाइड कर पाओगे। और ये फर्स्ट टाइम में जो है इनेबल एंड डिसेबल भी आराम से हो जा रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं हो रही। बाकी फिर नीचे डबल टैप जेस्चर जो है कि आपको मिलता है, ये सब सेम है। वॉलपेपर्स में भी वैसे आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा, वॉलपेपर इसके अंदर जो मिलते हैं वो सब सेम ही रहेंगे, बट जो मैं यूज़ कर रहा हूँ डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। एंड सिक्योरिटी की बात करते हैं तो यहाँ पे जैसे कि बाय डिफॉल्ट ये इनक्रिप्टेड मिलता है, मैं डिक्रिप्ट करके इंस्टॉल किया इसको। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो फिंगरप्रिंट ही सिर्फ मिल रहा है, स्क्रीन लॉक सेटिंग्स भी हमें जो है नॉर्मल ही देखने को मिलती है। और फिंगरप्रिंट आपका पहले की तरह ही है, अच्छे से काम कर रहा है। एनिमेशन भी आप देखोगे तो पहले की तरह ही बिल्कुल आपका अच्छे से काम करता हुआ मिल जाता है। फिर नीचे में जो है हमें यहाँ पे मिलता है डिजिटल वेलबींग, जिसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सिस्टम के अंदर चलते हैं तो यहाँ पे लैंग्वेज जो है ऐप लैंग्वेज अभी भी सिर्फ एक ही एप्लीकेशन पे सपोर्टेड है, यूट्यूब पे पहले भी यही था। और जेस्चर के अंदर जेस्चर में सेटिंग्स में अगर हम जाएँ तो यहाँ पे भी एक चेंज आपको मिलने वाला है, जो है यहाँ पे आप देखोगे तो बैक जेस्चर की जो हाइट है एक तरीके से उसके लिए ये मिल जाता है ये ऑप्शन, पहले ये नहीं था। बाकी के जो ऑप्शन आपको मिलते हैं वो सब पहले वाले हैं। और फिर थ्री बटन नेविगेशन भी पहले की तरह ही काम कर रहा है, तो इसमें भी आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा। तो जेस्चर नेविगेशन में ही सिर्फ आपको हाइट और बैक जेस्चर का जो हाइट का है वो एडजस्ट करने के लिए मिला है। स्वाइप टू स्क्रीनशॉट भी हमारा पहले की तरह अच्छे तरीके से यहाँ पे काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे भी सारे ऑप्शन सेम ही मिलेंगे। Press and hold power and assistant के अंदर से आप एडवांस रिस्टार्ट को इनेबल कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको और कोई चेंज नहीं मिलता। फिर यहाँ पे हाँ एक चीज़ है कि बाहर आपको जो है अपडेटर दे दिया गया, बट अभी जो है फेल टू चेक अपडेट देखने को मिलेगा आपको, बाकी और कोई चेंज यहाँ पे नहीं मिलता है। अब यहाँ पे गूगल डिस्कवर हमारा अच्छे से पहले की तरह काम करता है। वहीं अगर हम स्टेटस बार की बात करें तो इसके अंदर अभी भी जो है हमें काफ़ी लाइट सा हल्का फुल्का लैग देखने को मिलता है, जैसे कि पिछले अपडेट में था। लेकिन टाइल्स में आपको कोई चेंज नहीं मिलता, टाइल्स वही पहले की तरह ही सभी टाइल्स आपको मिल जाते हैं। इसके अंदर में स्क्रीन रिकॉर्डिंग की सेटिंग्स भी आपको सेम मिल जाती है। बाकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग की परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। पिछले अपडेट में भी बिल्कुल लाइट सा लैग होता था, स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट करने के बाद हल्का फ़र्क पड़ता था, वही सेम अभी भी है। वॉल्यूम पैनल भी आपको सेम मिल जाता है। और ऐप ओपनिंग की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो ऐप ओपनिंग भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है, यहाँ पे स्मूथ है, इसमें कोई प्रॉब्लम ऐसा कुछ आपको नहीं मिलता। बाकी जो ऑप्शन है उनके मामले में कोई चेंज नहीं रहेगा। एंड कॉलिंग की बात करें तो यहाँ पे जो है हमारा वोल्टी काम करे, कैरियर वीडियो कॉल का बग रहेगा, Bluetooth audio, media and calling दोनों पे काम कर रहा है। वाईफाई कॉलिंग पहले भी नहीं काम करता और अभी भी जो है काम नहीं कर रहा है यहाँ पे। बाकी यहाँ पे अगर हम बात करें कॉल रिकॉर्डिंग की तो वो काम करता बट अलर्ट कर देता है। बाकी फिर यहाँ पे प्रॉक्सिमिटी सेंसर आपका ये बिल्कुल वर्किंग मिल जाता है, इसमें ऐसी कोई दिक्कत आपको नहीं मिलती। वहीं हम चलते कैमरे की तरफ तो कैमरा पिछले में भी आपको ग्राफीन OS मिलता था, वही कैमरा देखने को मिलेगा। एंड जी हमारा जो FM है ये भी काम कर रहा है। बाकी फिर जियो सावन काम कर रहा है। थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की प्रॉब्लम अभी भी रहने वाली है, तो ये अभी भी आपको देखने को मिल जाएगा। और गूगल फोटो के अंदर हमारा अनलिमिटेड स्टोरेज मिल जाता है, जैसे कि पिछले अपडेट में था। तो इनमें किसी में कोई चेंज आपको नहीं मिलता। वहीं प्ले स्टोर भी यहाँ पे सर्टिफाइड है, यानी कि बाय डिफॉल्ट जो सेफ्टी नेट है इसके अंदर पास मिल जाता है, तो बैंकिंग ऐप विदाउट रूट भी आराम से यूज़ कर पाओगे। और विजेट्स भी सभी जो है लेटेस्ट ही यहाँ पे देखने को मिलते हैं। एंटूटू स्कोर इस बार जो है 4,22,906 मिला है, पिछले में 4,23,000 था। जैसे कि कर्नल भी आपका सिमिलर ही है, बस अपडेट किया गया है, तो स्कोर में भी आपको कोई फ़र्क नहीं मिलता। वहीं अगर हम CPU throttle की बात करें तो 89% मिला है, पिछले में 86% तक मैक्स परफॉर्मेंस थी। तो ये कुछ फ़र्क आपको मिलेगा। वही गीकबेंच स्कोर देखोगे तो इस बार सिंगल में 501 है, मल्टी के अंदर 2052 है। पिछले में हमारा सिंगल जो है 493 था और मल्टी के अंदर 2097, जो कि सभी स्कोर देखोगे बिल्कुल सिमिलर है, इनमें कुछ भी खास फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलता। अब गेम के अंदर हमारा जो यहाँ पे गेम स्पेस है इसमें भी वैसे आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा, पहले वाला ही रहेगा।
बाकी अगर हम यहाँ पे ग्राफिक की तरफ चलते हैं इसके, तो ग्राफिक आपको एक बार दिखा दूँ तो यहाँ पे ग्राफिक भी सेम ही है, तो यहाँ पे भी कुछ चेंज नहीं हुआ है। तो हम यहाँ पे स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे खेलने वाले हैं। और अगर मैं यहाँ पे परफॉर्मेंस की बात करता हूँ तो परफॉर्मेंस जैसे पहले ठीक ठाक मिल जाती थी उसी तरीके से यहाँ पे अभी भी परफॉर्मेंस है। और साथ साथ बैटरी भी देखें सिमिलर मिल जाती है, यूआई के मामले में भी कुछ चेंज नहीं हुआ है। तो मेन जो चेंज इस रोम के अंदर हुआ है वो है यहाँ पे फीचर्स, यानी कि जो आपके ऐड हुए हैं, कुछ चीज़ें मूव हुई हैं इधर से उधर, वही जो मेन चेंजेस है वही हुआ है। बाकी बैटरी के अंदर या फिर आप परफॉर्मेंस में देखो या एनिमेशन यूआई के अगर अंदर आप देखते हो, इन तीनों में आपको कुछ भी खास चेंज देखने को नहीं मिलेगा। तो मेन यहाँ पे फीचर्स ऐड हुआ है, या फिर अगर आप देखोगे कि जो सेटिंग्स थोड़ी बहुत इधर उधर मूव हुई, जैसे कि एज लाइटिंग की, बस यही फ़र्क पड़ा है और कुछ यहाँ पे देखने को आपको नहीं मिलने वाला है परफॉर्मेंस, बैटरी या फिर आप यूआई के मामले में देखते हो तो। यही था आज की इस वीडियो में, इस अपडेट के अंदर में। बाकी पिछला वीडियो आपको मिल जाएगा, फुल रिव्यू अगर आपको देखना होगा तो आई बटन पे मिल जाएगा, इंस्टॉलेशन डिस्क्रिप्शन पे है, और रिकमेंडेड रिकवरी ही आप यूज़ करना, सिस्टम EXT supported recovery ही यूज़ करना। तो यही था आज की इस वीडियो में, और वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन की आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.